नमस्कार दोस्तों, मैं सन्नी शर्मा फिर से हाजिर हूं अपने चैनल SUNNY NATH पे। स्वागत करता हूं सभी भाई बहनों को। आज मैं फिर से हाजिर हूं एक नई जानकारी के साथ। काली माता की कृपा चौकी, यानी कि जो लोग उनकी कृपा एवं चौकी लेना चाहते हैं, siddh shabar mantra tantrik kiriya को पलटवार करती है ये। अगर आपको कोई ज़्यादा तंग करता है, मसानी का प्रयोग हो तो बिल्कुल हंड्रेड एंड टेन परसेंट आपको इस मंत्र से, उपयोग से आपको फ़र्क दिखेगा। मंत्र गुरु सन्निधि में करना, इक्कीस दिन आपने इनका मंत्र का जप करना, लेकिन तकरीबन आपको पांच माला दिन में जप करनी ही करनी है किसी भी हालत में। विधि क्या है? विधि मैं आपको बता दूं, सरसों के तेल का आपको दीपक लगाना है, महामाई की फ़ोटो रखनी है और आपने महामाई को भोग में, आपने महामाई को भोग में पेड़े एवं आपने जो बोलते हैं ना कि पान, और आपने महामाई को ड्राई फूड हो गया, या उसके अलावा आप अपनी समर्था के अनुसार इनके नाम की कढ़ाई प्रसाद भी कर सकते हो। गुरु सन्निधि में साधना करनी है, मेरा काम सिर्फ एक जानकारी देना है, एजुकेशन पर्पज़ के लिए हम वीडियो बनाते हैं ताकि आप लोगों को जागरूक करा जाए कि साधना कैसे करनी है। मेरा काम सिर्फ साधना, बिना जान करके कुछ भी गलत वो आपका ही उसमें नुकसान है, रह के करनी है। सो मेरा मैं आपको बोलूँ कि आप नेट पे देख के उपयोग करना है। जितने निवेदन रहता है कि चैनल पे अगर आप फर्स्ट टाइम विजिटर हो तो आप चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना। तीन और चैनल है, गुरु गोरखनाथ, शिव गोरक्ष, नौरा चासी, उन तीनों को भी सपोर्ट करना। सबसे ज़्यादा लाइव स्ट्रीमिंग मैं SUNNY NATH पे लेता हूँ। लाइव चैट में जुड़ के मेरे साथ साधना संबंधित कोई भी क्वेश्चन पुट कर सकते हो, सिर्फ मंत्र और विधि के अलावा जो साधना में दिक्कत, जिनके गुरुओं ने उनकी गद्दी बांध दी है, गद्दी बंदी है, गद्दी खोलने के लिए सवारी चौकी लेना चाहते हैं, एवं जो लोग गुरु दीक्षा लेना चाहते हैं, सवारी चौकी पर जो खिलवाना चाहते हैं या किसी के घर में दुख तकलीफ है, वो फ्री वाले उपाय फ्री बताए जाते हैं, जहाँ पे जो खर्चा होना वो आपको करना ही पड़ेगा। किसी प्रकार की साधना लेनी है तो आपको मिलना पड़ेगा। और उसके अलावा जो गुरु मंत्र लेना चाहते हो वो सिर्फ गुरु पूर्णिमा को मिलेगा, लेकिन जो लोग मेरे को जानते हैं, जो मेरे से मिले हुए हैं फेस टू फेस, उनको ही मेरी तरफ से मिलेगा, उनको ही मेरी तरफ से मिलेगी वो सारी चीज़। लेकिन उसके लिए भी आपको आना पड़ेगा गुरु पूर्णिमा के दिन। नए सिरे से अगर आप फर्स्ट टाइम मेरे से मिलते हो, आके बैठ जाओ, ऐसे गुरु मंत्र मैं किसी को नहीं थमाता हूँ जब तक मेरे को पीछे से आदेश नहीं होता है। सो बाकी डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक कर लेना, सारी डिटेल मेंशन है। तो इन माता जी का जो मंत्र का उपयोग है वो आपको प्रयोग पहले बता रहा हूँ कैसे करना। मंत्र आपने जब इक्कीस दिन कर लिया तो बाईसवें दिन से आपने माता को वही सेम भोग रख के आपने मंत्र का प्रयोग प्रयोग करना है जो आपने भोग माता को लगाया हो। तो प्रयोग टाइम आप इक्कीस बार ग्यारह बार कम से कम, अगर कोई तगड़ी चीज़ है तो आपने इक्कीस बार ग्यारह बार इसका झाड़ा दे सकते हो। मंत्र जब आपका सिद्ध होगा तो मंत्र के दौरान आपको कई विचित्र चीज़ें दिखाई देंगी। और दूसरी बात है, जब मंत्र आपका कार्य सिद्ध हो जाएगा, आप किसी का झाड़ा फांडा लगाते हो, कुछ भी लगाते हो, तो स्वप्न के थ्रू आपको कोई ना कोई चीज़ दिखेगी, आप वहाँ से पकड़ सकते हो कि आपने किस चीज़ का इलाज करा, क्या चीज़ आपने पकड़ी, कैसे माता ने करा, उसका आदेश दुआ फरियाद आपको हो जाएगा। किसी भी प्रकार की पूछा लेनी है आपने तो इस मंत्र का आपने एक माला जप करके आपने सो जाना और क्वेश्चन आपने पुट कर देना है, आपको उसका उत्तर भी मिल जाएगा। तो गुरु सन्निधि में करनी है, मंत्र मैं दे रहा हूँ, लेकिन मंत्र आपने पहले अपने गुरु को देना, गुरुमुख से लेना और गुरु आज्ञा से करनी है। जिन लोगों के गुरु धारण नहीं है उनके लिए ये सारी चीज़ें व्यर्थ है, क्योंकि वहाँ पे ये चीज़ें कार्य नहीं करती हैं। साधना आपने शनिवार एवं मंगलवार से आप शुरू कर सकते हो। याद रखना, गुरु सन्निधि में करनी है, रुद्राक्ष की माला के ऊपर नियम साधना के सारे ही आपने पालना करनी है। किसी के ऊपर आपने दुरुपयोग एवं किसी के ऊपर आपने बैर विरोध और किसी का आपने भावना को ठेस नहीं पहुंचानी है। मंत्र सुन लो। सोने की संगली रूपे की कड़ी, ले माई कालका कड़क खड़ी, गुणवंती गुरुवंती गुरु के छूटे ढाई बान, फूटे लहू चले मसान, ढाइयाँ घड़ियाँ दी औनी करिए और तां रोड़का कहाए, चले मंत्र फुरे वाचा, देखा रोड़का तेरे इल्म का तमाशा। मंत्र थोड़ा सा डिफ़िकल्ट है, याद रखना। मंत्र में अगर स्पेल समझ में नहीं आते हैं तो आप मेरे जो नीचे FACEBOOK PAGE है या फिर मेरी जो वेबसाइट है उनके ऊपर आप विज़िट कर सकते हो, गूगल में डायरेक्टली सर्च कर सकते हो, वहाँ पे आपको ये मंत्र लिखा हुआ मिल जाएगा। अच्छे से देखना, क्योंकि अच्छे से करना, मंत्र का उच्चारण सही होना चाहिए, गलत नहीं होना चाहिए। गलत हुआ तो आपका कार्य नहीं बनेगा। सो होपफुली मेरे द्वारा दी गई जानकारी स्पष्ट और अच्छी लगी हो तो सभी चैनल को सब्सक्राइब करना, बेल आइकन पर क्लिक करना, लाइव चैट में जुड़ के आप क्वेश्चन पूछ सकते हो। किसी प्रकार का कार्य करना या साधना सिद्धि लेनी है तो आप मेरे साथ बातचीत कर सकते हो। घर में दुख तकलीफ है तो जो कटेगा फ्री वाला फ्री और पेड वाला पेड आदेश।